मेरे चैनल पर मार्केट की information पर लेकर आ गया हूँ आपके लिए शानदार वीडियो। माफ़ कीजिएगा कल के लिए, कल मैं वीडियो नहीं बना सका आपके लिए क्योंकि कल मेरी थोड़ी हालत नाजुक थी, but everything is good now. तो यहाँ पर बात करते हैं सेंसेक्स की, और सेंसेक्स के ऊपर में जो है आपको देखने को मिला अगेन कंसोलिडेशन, और मैंने आपको बता दिया है कि भैया कंसोलिडेशन कब तक रहेगा, 18 तारीख तक जो है आपको कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा। मतलब कल जो है ये सारी चीज़ें चेंज हो जाएंगी, क्योंकि कल जो है वो फेड की मीटिंग होने के बाद में मार्केट को मिलेगी डायरेक्शन और सेक्टर्स को भी मिलने वाली है डायरेक्शंस। आगे चलने से पहले मैं आपको कुछ और चीज़ अपडेट कर देता हूं ताकि आपके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी लेकर आया हूं। 1 अक्टूबर से सब चीज़ बदल जाएगी, मतलब बोनस से जुड़े नियम बदल जाएंगे। बोनस से जुड़े नियम क्या है वो वो जान लेते हैं। तो बोनस जब आपको मिलता था तो वो आपको उसको 15 दिन तक वेट करना पड़ता था, लेकिन अब जो नया रूल है वो सिंपल सा आ गया, भैया बोनस आपने डिक्लेयर किया है, आपको उसके 2 दिन के अंदर में बोनस क्रेडिट करना पड़ेगा। और टी प्लस ज़ीरो का सेटलमेंट भी जो है वो आने वाला है कुछ ही दिनों के अंदर में, तो ये आपके लिए बहुत अच्छी खुशखबरी की बात है। ये बात कर लेते हैं अब एक नए शेयर की जिसका नाम है ब्राइट क्रोम ग्रुप। आपको पता है, मुझे पता है, सब लोगों को पता है, इसका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे आप लोग भी। और यहाँ पर नॉर्मल ट्रेडिंग जो है वो जल्दी शुरू होने वाली है। बात कहाँ तक पहुंची मैं आपको बताता हूँ। फिलहाल जून के अंदर में ये ट्रेडिंग बंद हुई थी और छोटे निवेशकों के लिए बहुत बड़ी आफत की बात हो गई थी। हालांकि अब फिर से एक बार नॉर्मल ट्रेडिंग इसके अंदर में शुरू होने वाली है, क्योंकि देखिए बंद होने की वजह क्या थी कि Q3 और Q4 इनका स्टिल पेंडिंग है और अब Q2 का टाइम ऑलरेडी आ चुका है जो कि 2024 का है। ये 2023 के जो फाइनेंशियल रिजल्ट है बाकी, हालांकि इन्होंने Q3 launch कर दिया बट Q4 भी इनको लॉन्च करना बहुत ज़रूरी था इन टाइम के अंदर में। फ़िलहाल अगर शेयर के भाव के अगर आप बात करें तो एक सौ बाईस रुपये के लेवल से फ़िलहाल अभी आपको जो है 9 रुपये के आसपास में देखने को फ़िलहाल शेयर ये मिल रहा है। अभी ब्राइटकॉम के शेयरों में नॉर्मल ट्रेडिंग कब से शुरू होने वाली है, ठीक है, वो भी अब देख लेते हैं। इसके शेयर फिलहाल अभी जेड कैटेगरी के अंदर में है, जिसके अंदर हर हफ्ते केवल एक दिन कारोबार होता है। जेड कैटेगरी का मतलब एक दिन कारोबार होना वीक के अंदर में। कारोबार दिन के शेयरों का डिलीवरी बेस्ड ट्रेडिंग होती है, कोई इंट्राडे आप इसके अंदर में नहीं कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक उन्होंने लिस्ट थमाई है फिलहाल के लिए कि उन्होंने क्या क्या करना है। कंपनी ने investor प्रोटेक्शन में दिखाया है कि वे एक्टिव तरीके से इस पर जो है काम कर रहे हैं फिलहाल। तो कंपनी की स्थिति जल्दी सामान्य आपको देखने को फिलहाल मिल सकती है। कंपनी के ऊपर में कोई खास डेट आपको देखने को फिलहाल मिल नहीं रहा है। केवल क्वार्टर रिजल्ट जो है वो कंपनी नियमित रूप से जो है दे नहीं पा रही है। Q4 के आते ही कंपनी के अंदर में डे टू डे ट्रेडिंग चालू हो जाएगी। फिलहाल इसका जो कारोबार है वो ओवरसीज़ के अंदर में है, तो आपको चिंता करने वाली बात नहीं है। Q4 का जो है इन्होंने हिंट दे दिया है, तो जल्दी लॉन्च हो जाएगा और नॉर्मल ट्रेडिंग चालू हो जाएगी।
अब देखिए एक और चीज़ बता देता हूँ, एक छोटा सा शेयर जो कि फूड से रिलेटेड है और सरकार का ऐलान हुआ, रॉकेट बन गया ये शेयर। अच्छा, नॉर्मल लेटर बात मैं आपको एक और अपडेट दे देता हूँ जो राइस से जुड़ी हुई है, और फिलहाल राइस से जुड़ी हुई अपडेट जो है वो मैंने पेड ग्रुप में ऑलरेडी डाल दी थी, हालांकि दो दिन पहले ही वो मैंने न्यूज़ दे दी थी। यहाँ पर उसी न्यूज़ के बेसिस पर आपको kohinoor foods के अंदर में बीस परसेंट से अप का जो है सर्किट देखने को मिला, और यहाँ पर ये जो सर्किट है वो केवल और केवल उस न्यूज़ से आया। अगर आपको वो न्यूज़ पता होती तो आप भी ये बीस परसेंट जो है वो फ़िलहाल कमा सकते थे। फ़िलहाल राइस से रिलेटेड और जितने भी ग्रेन से रिलेटेड जो न्यूज़ेज़ अभी आ रही हैं वो फेवर्स में जा रही हैं, जैसे चीनी के लिए एथेनॉल ब्लेंडिंग या फिर गन्ने के रस को यूज़ करना गैसोलाइन के अंदर में दो हज़ार पच्चीस तक, तो गवर्नमेंट काफ़ी अच्छा जो है वो प्रमोट करी है अभी अनाज के सेक्टर के अंदर में। बात करते हैं gpt infra प्रोजेक्ट की, और gpt infra प्रोजेक्ट के अंदर में मैं आपको बता देता हूँ ये फ्लैगशिप कंपनी है gpt प्रोजेक्ट की और दो हज़ार करोड़ से ज़्यादा की कंपनी है। स्टॉक का पीई भी जो है काफ़ी शानदार आपको नजर आता है, रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड और इक्विटी दोनों डबल डिजिट के अंदर में आते हैं। यहाँ पर कंपनी आपको डिविडेंड भी निकाल के देती है और दो सौ सात रुपये का प्राइस है, चौवालीस रुपये चढ़कर आया था ये शेयर, दो सौ सात रुपये तक गया, अभी एक सौ बासठ पे मिल रहा है और यही इसके लिए बेस्ट टाइमिंग है जहां पर आप इसको जो है, अ, फिलहाल कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे दिग्गज कंपनी के अंदर में तो gpt जो है वो आपको नज़र आता है। उसके अलावा यहाँ पर नेट प्रॉफिट्स अगर कंपनी के देखें तो यहाँ से आप पाँच साल के या क्वार्टर के आप कैसे भी अगर आप देखना चाहें ना तो वो आंकड़े आपको बहुत अच्छे बयां होते हैं। ये पाँच साल का आंकड़ा मैंने आपको दिखाया नेट प्रॉफिट्स का, बीस करोड़ तेईस तीस छप्पन साठ, आप देखिए डबल हो गया और इस साल इसने इकहत्तर परसेंट का रिटर्न दिया है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे रिजर्व तो रिजर्व के अंदर में भी आपको जो है काफ़ी अच्छा खासा जो है मोमेंटम देखने को मिल रहा है। वहीं बोरोइंग्स को अगर आप देखेंगे तो बोरोइंग्स कम होते हुए देखने को फिलहाल मिल रही है यहाँ पर। उसके अलावा अगर मैं आगे चलता हूँ तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न भी जो है वो काफ़ी शानदार है। फिलहाल इस साल ही जो है प्रमोटर्स ने अपने शेयर्स बेचे थे, जिस वजह से जो है ये शेयर दो सौ दो रुपये से एक सौ साठ रुपये के नज़दीक आया है। लेकिन वो बेचे किसको भैया, एफ I S को बेचे सीधा सीधा। एफ I S ने बहुत बड़ा स्टेक जो है इसके अंदर बाय किया, सीधा आठ परसेंट का, एक परसेंट से डेढ़ परसेंट का स्टेक जो है वो डी I S ने बाय किया है। तो ये जो इन्होंने बेचा है ना वो खरीदा किसने, यहाँ पर प्रमोटर्स का जो माल एफ I S ने और डी I S ने किसका खरीदा, जनता का माल खरीद लिया। तो यहाँ पर क्या है, एफ I D I S इसको खरीद रहे हैं और यही सबसे बेस्ट बाइंग प्राइस है वन सिक्सटी रुपीज़ के आसपास का। वन फिफ्टी का आप एस एल ले सकते हैं इसके अंदर में, और दो सौ रुपये इसका जो है आराम से जो टारगेट है नॉर्मल निकल सकता है। ढाई सौ इसका मिड टर्म टारगेट है और यहाँ से तीन सौ रुपये जहाँ पर पैसे डबल होंगे, लॉन्ग टर्म टारगेट आप इसको फोकस कर सकते हैं।
तो जैसे ही पेड ग्रुप पर लेकर आता हूँ, आपको यहाँ पर येस्टरडे की न्यूज़ देखने को मिलती है। येस्टरडे न्यूज़ को थोड़ा सा मैं बड़ा करता हूँ तो यहाँ पर देखिए import duty on edible crude oil, India government allows sugar mill distilleries और India removes floor price on basmati rice. तो यही न्यूज़ होती है जो आपको मार्केट खुलने से पहले मिल गई। मतलब ये न्यूज़ जो थी वो दो दिन पहले की थी, लेकिन आपको कल के दिन सुबह बैंक ऑन मार्केट में मिल गई आठ बज के उनचालीस मिनट में मार्केट खुलने से पहले आप चाहते तो उसको खरीद सकते थे। यही था जहां पर आप बीस परसेंट कमा सकते हैं। हालांकि इस ग्रुप की प्राइसिंग जो है वो three hundred rupees per month की, जहां पर आपको स्विंग ट्रेड मिल जाता है, short term holding, long term holding, सारे टाइप के स्टॉक और सारी टाइप की न्यूज़ इंग्लिश और हिंदी में मिलती है। साइडवेज था तो यहाँ पर इंडेक्स के अंदर में भी हमने ज़्यादा कुछ खास किया नहीं, एक ही कॉल लिया और एक ही कॉल से हमने थोड़ा बहुत प्रॉफिट निकाला और यहाँ पर जो प्रॉफिट है वो दो हज़ार का प्रॉफिट हमारा बन गया है। इस ग्रुप की प्राइसिंग है थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ की, जहाँ पर आपको डेली प्रॉफिट जो है आप निकाल सकते हैं। दिए गए नंबर पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं, चाहे भले ही आपको इंट्राडे से जुड़ना हो, स्टॉक ऑप्शन या फ्यूचर से। उस ग्रुप की प्राइसिंग थाउजेंड रुपीज़ है। अगर आप आज से भी जुड़ते हैं, जैसे अगर आप आज उससे जुड़ते हैं सत्रह सितंबर से, तो सत्रह अक्टूबर तक आपका प्लान वैलिड रह जाएगा। बात करते हैं उस शेयर की जिसका दाम जो है वो उसके बुक वैल्यू से लगभग ये मान लीजिए आप एक दो परसेंट ही है। ऐसी कंपनी की बात कर रहे हैं जिसका कैलकुलेशन लगाना बहुत ही मुश्किल है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे हाई लो सेम प्राइस का है, बुक वैल्यू देखोगे तो आप दस हज़ार रुपये का बुक वैल्यू है। स्टॉक का पी देखोगे तो बिल्कुल जीरो के बराबर है, मतलब यहाँ पर स्टॉक जो है वो आपको कौड़ियों के भाव मिल रहा है। रिटर्न और कैपिटल एम्प्लॉयड इक्विटी जो है आप देखेंगे तो वो भी अच्छा है। डिविडेंड दो सौ बीस परसेंट का डिविडेंड दिया इन्होंने, मतलब आपका जो प्राइस है ना बाईस रुपये सत्तर पैसे डिविडेंड दे रही है पचास रुपये पर शेयर का, मतलब जितने का आपका शेयर है उससे डबल का डिविडेंड दे रही है। रिकॉर्ड डेट जो है वो सेवनटीन सितंबर है इसकी, ठीक है। मार्केट कैप देखोगे तो पाँच लाख का मार्केट कैप आपको देखने को मिल रहा है। फेस वैल्यू हंड्रेड है, मतलब वन इस टू हंड्रेड का स्टॉक स्प्लिट भी ये हो सकता है। इस टाइप की पूरी तरीके से कंपनी है। यहाँ पर कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री है, कंपनी डेट भी रिड्यूस कर रही है। उसके अलावा कंपनी के अंदर में अगर हम नीचे चलें तो यहाँ पर नेट प्रॉफिट्स कंपनी के अंदर भी देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं कंपनी लॉस मेकिंग कर रही है, चाहे भले ही वो क्वार्टरली हो या ईयरली हो। उसके अलावा आगे चले इस साल के अंदर में एक सौ बाईस परसेंट का रिटर्न दिखा रहा है चार्ट। और यहाँ पर जो है आपके सामने बोरोइंग्स एंड रिजर्व दोनों हैं, तो कंपनी पूरी तरह से डेट फ्री आपको नजर आ रही है। प्रमोटर्स की तरफ में चलते हैं जहां पर पूरा खुलासा होगा। प्रमोटर हैं सड़सठ परसेंट, डी I S हैं आपके पास में चौदह परसेंट और शेयर होल्डर हैं आपके पास में उन्नीस पॉइंट तीस परसेंट। लेकिन अगर आप नंबर ऑफ शेयर होल्डर पे नज़र डालेंगे तो वो केवल मात्र सौ शेयर होल्डर हैं। तो ये जो कंपनी है ना जिसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है साउदर्न गैस लिमिटेड।
और ये कंपनी जो है वो medical oxygen, industrial oxygen, argon, hydrogen, nitrogen, ये सारी चीज़ें जो है प्रोवाइड कराती है। हालांकि ये शेयर किस, किसी भी प्राइस पर अगर आपको मिलता है तो आपको डबल फ़ायदा होना ही है, आपका पैसा डबल है इस शेयर के अंदर में। तो अगर आपको कल के मार्केट जब खुलता है, अगर आप इस शेयर को बाय कर सकते हैं तो आप ज़रूर करिए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करना। इसी तरह की हिडन शेयर और हिडन न्यूज़ेस जो हैं वो आपको मेरे वीडियो में देखने को मिलती हैं। See you soon.